हे बच्चों, मैं हूं अभिनव कुमार, आप मुझे देख रहे हैं ClearCept Tutorials पर। सो, अब तक हमने इस चैप्टर के अंदर राइबोसोम के बारे में पढ़ लिया है ना बच्चों। So ribosome of, uh, eukaryotic cell में बोलूंगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा है वो है सीलिया एंड फ्लैगिला। इसको हमें अच्छे से स्टडी करना है जिस तरीके से हमने बाकी के टॉपिक्स कवर की, ठीक है, बाकी के हेडिंग्स कवर की। सो, देखो, सीलिया एंड फ्लैगिला को पढ़ाने से पहले मैं आपको राइबोसोम पर लेके चलता हूं। जब हमने राइबोसोम पढ़ा तो राइबोसोम को हमने दो जगह पढ़ा है ना, प्रोकैरियोटिक स्ट्रक्चर में भी पढ़ा और यूकैरियोटिक स्ट्रक्चर में भी पढ़ा। उसी तरीके से सीलिया एंड फ्लैगिला को हमने प्रोकैरियोटिक स्ट्रक्चर में तो पढ़ लिया, लेकिन अभी यूकैरियोटिक स्ट्रक्चर में नहीं पढ़ा है। तो आज का हमारा टॉपिक है कि that cilia and flagella in eukaryotic structure, in eukaryotic cell, cilia and flagella of eukaryotic cell, ठीक है, राइट बच्चों। सो स्टार्ट कर देते हैं। तो बेसिकली देखो, मैं यहां पर क्या करता हूं, मैं एक, एक यूकैरियोटिक सेल बनाने की कोशिश करता हूं। ये मेरा यूकैरियोटिक सेल हो गया मेरा, सपोज that, और ये यूकैरियोटिक सेल का है सेल मेम्ब्रेन। क्या है बच्चों ये? ये है सेल मेम्ब्रेन। ओके, कोई दिक्कत? अब ध्यान से सुनो बच्चों, बहुत ही ध्यान से। यहां पर क्या होगा, यहां पर आपको बारीक बारीक एकदम छोटे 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 क्या होंगे, हेयर लाइक आउटग्रोथ दिख रहे हैं, ठीक है, हेयर लाइक आउटग्रोथ दिख रहे हैं यहाँ पर, हेयर लाइक आउटग्रोथ दिख रहे हैं छोटे छोटे, ठीक है। These are called cilia, these are called cilia. एक और टाइप के हेयर लाइक आउटग्रोथ यहां पर आपको दिखेंगे, वो थोड़े इससे लॉन्गर होंगे और बहुत ही कम होंगे इन कंपैरिजन टू सीलिया, ठीक है, इन कंपैरिजन टू सीलिया, जिसको हम लोग बोल देंगे बच्चों क्या, फ्लैगिला, ठीक है। तो ये जो रेड वाले मैंने आपको दिखाया ना, ये, ये वाले, ये है सीलिया, और जो मैंने ब्लू वाले दिखाया ये ब्लू वाला क्या है आपका, ये है फ्लैगिला। कोई दिक्कत? ठीक है, यहां तक की कहानी समझ में आ गई। अब आपको फिगर में देख के ये समझ में आ रहा है कि जो सीलिया है, ठीक है, सीलिया का अगर हम, अ, नंबर काउंट करें, ठीक है, फ्लैगिला का अगर हम नंबर काउंट करें तो ये देखेंगे कि पर सेल सीलिया का जो नंबर है वो है बहुत ही ज्यादा, ठीक है। So cilia is large in number, large, large in number per cell, ठीक है। और वहीं अगर हम फ्लैगिला की बात करें बच्चों तो flagella is small in number, या फिर बोल दो few in number, few in number, in number per cell. Amount कम है ना भाई फ्लैगिला का, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इतनी सी कहानी। So it is basically a hair like outgrowth from cell membrane. तो सीलिया हो चाहे फ्लैगिला हो, these are the hair like outgrowths of cell membrane of eukaryotic cell.
ठीक है, ओके, कोई दिक्कत? अब आ जाओ, ध्यान से समझना, बहुत ही ध्यान से समझना। देखो बच्चों, सीलिया जो होता है ना, सीलिया जो होता है वो फ्लैगिला के कंपैरिजन में, फ्लैगिला के रिस्पेक्ट में स्मॉल होता है, छोटा होता है, ठीक है, स्मॉल होता है विथ रिस्पेक्ट टू फ्लैगिला। और जो फ्लैगिला होता है वो सीलिया के रिस्पेक्ट में क्या होता है, बड़ा होता है। आप फिगर में भी देख रहे हो, यहाँ पर फ्लैगिला कैसा है, बड़ा है। ये देखो ये फ्लैगिला कैसा है, बड़ा है। और ये देखो ये छोटे छोटे सीलिया यहाँ पर प्रेजेंट है, ये छोटे छोटे सीलिया, तो स्मॉल है इन कंपैरिजन टू फ्लैगिला। बात समझ में आ रही है? अब देखो सीलिया जो है ना, सीलिया जो है ना बच्चों, वो ओर्स की तरह एक्ट करती है, ओर्स की तरह वर्क करती है। व्हाट इज ओर्स, ये बला क्या होती है? तो देखो, ध्यान से समझना, बहुत ही ध्यान से, एकदम कंसेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। अ, एक ऐसा स्ट्रक्चर मैं बनाता हूं बच्चों, ऐसा स्ट्रक्चर जो नाविका होते हैं ना, नाविका, मल्लाह, ठीक है, देसी भाषा में मल्लाह बोलते हैं। तो मल्लाह जो होते हैं ना, जो नाव चलाने वाले लोग होते हैं, वो कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं नाव चलाने के लिए, लकड़ी का बना होता है, है ना, बैट की तरह, ठीक है। सो ये, ये, ये ओर्स है, ठीक है, यही है ओर्स, ठीक है, it is work like oars. तो ओर्स ये है। अब ये ओर्स क्या काम करता है बच्चों, कभी नाव में बैठे होगे तो ओर्स, वैसी वाले नाव में बैठे होगे तो ओर्स ये क्या काम करते हैं, इसको मल्लाह ऐसे ऐसे दोनों हाथों से करके चलाता है, है ना, तो जिससे क्या होती है, नाव आगे की तरफ मूव करती है, है ना, नाव क्या होती है, आगे की तरफ मूव करती है, और जो सराउंडिंग वाटर है वो क्या होता है, वो भी मूव कर रहा होता है, लेकिन पीछे की तरफ, उस, उस पीछे हो चाहे आगे हो, कहीं भी हो, अपना मतलब वो नहीं है, अपना मतलब कंसेप्ट समझने से, तो उसका भी मूवमेंट होता है, ठीक है, उस वाटर का भी मूवमेंट होता है और नाव का भी मूवमेंट होता है, ठीक है। सो उसी तरीके से ये जो सीलिया होता है बच्चों, वो सेल का भी मूवमेंट करेगा और सराउंडिंग फ्लूइड का भी मूवमेंट करेगा। क्या कंसेप्ट क्लियर हुआ? अब तुम सेल को नाव समझ लो और सराउंडिंग फ्लूइड को वाटर समझ लो, पानी समझ लो, ठीक है। तो ये नाव और वाटर, ठीक है, बोट और वाटर की कहानी समझ में आई। तो ये है बच्चों सीलिया का concept. Cilia is a small, ठीक है, with respect to flagella, which work like oars and causing the movement of either the cell or the surrounding fluid. क्या कहानी समझ में आई? वहीं अगर हम फ्लैगिला को देखते हैं, ठीक है, राइट, वहीं पर अगर हम फ्लैगिला को देखते हैं इसको, ठीक है, तो ये लॉन्गर होता है। ये क्या कर दिया मैंने, मैंने तो ये काट ही दिया बच्चों, है ना, रुक जाओ सही कर लेता हूँ। तो ये होता है longer with respect to cilia, ठीक है, okay. It is responsible for only cell movement, ठीक है, सेल मूवमेंट। ये सराउंडिंग फ्लूइड की मूवमेंट नहीं करेगा, फ्लैगिला सराउंडिंग फ्लूइड की मूवमेंट नहीं करेगा। Flagella is not work like oars, ठीक है, फ्लैगेला ओर्स की तरह काम नहीं करेगा जैसे कि सराउंडिंग फ्लूइड और सेल दोनों की मूवमेंट हो, यहाँ पर सिर्फ सेल की मूवमेंट होगी। It is responsible for only cell movement, ठीक है। अब सवाल उठता है कि सर बैक्टीरिया में भी, बैक्टीरिया में भी तो जो आपने फ्लैगेला बताया था वो भी तो, वो भी तो, अ, अ, सेल के मूवमेंट के लिए काम कर ही रहा था, तो उसका स्ट्रक्चर और यूकैरियोटिक फ्लैगेला का स्ट्रक्चर क्या सेम होगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। प्रोकैरियोटिक सेल का फ्लैगेला और यूकैरियोटिक सेल का फ्लैगेला दोनों आपस में डिफरेंट रहेंगे, बहुत ही डिफरेंट रहेंगे। बैक्टीरियल जो फ्लैगेला पढ़ा था, प्रोकैरियोटिक फ्लैगेला पढ़ा था, उसमें हमने तीन पार्ट देखे थे उसके स्ट्रक्चर में। फिलामेंट देखा था, ठीक है, फिलामेंट देखा था, हुक देखा था, हुक देखा था, ठीक है, और तीसरा पार्ट क्या देखा था बच्चों? तीसरा पार्ट देखा था बेसल बॉडी, है ना। पूरे स्ट्रक्चर को हमने समझा था अच्छे से, बेसल बॉडी। अब ये हुक क्या काम करता था? हुक फिलामेंट और बेसल बॉडी को कनेक्ट करता था। तो ये सारी चीजें हमने देखी थी। ऐसा कुछ यूकैरियोटिक फ्लैगेला में आपके नहीं होगा, समझ रहे हो? यूकैरियोटिक फ्लैगेला का स्ट्रक्चर डिफरेंट होगा, ठीक है, प्रोकैरियोटिक फ्लैगेला से। तो ये है सीलिया और फ्लैगेला। एक बार रिवाइज कर लेते हैं क्या देखा अपन ने। हमने देखा कि भैया ये सेल मेम्ब्रेन है कोई यूकैरियोटिक सेल का, जिससे छोटे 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 स्मॉल हेयर लाइक आउटग्रोथ्स निकले होते हैं, ठीक है, जो कि बहुत ज्यादा इन होते हैं नंबर में, वो होते हैं सीलिया। और जो कम होते हैं, थोड़े बड़े बड़े हेयर लाइक आउटग्रोथ्स निकले होते हैं ये ब्लू कलर से, ये क्या है? ये फ्लैगेला, ये थोड़े कम होते हैं नंबर में, ठीक है। तो basically cilia and flagella are hair like outgrowths from the cell membrane of eukaryotic cell, अगर हम पर्टिकुलरली यूकैरियोटिक सेल की बात करें तो, ठीक है। Cilia are small with respect to flagella, it is work, it works like oars, ठीक है, and causing the movement of either the cell और द सराउंडिंग फ्लूइड। और flagella is longer with respect to cilia, which, which, which is only responsible for the cell movement, not the surrounding fluid, ठीक है, सराउंडिंग फ्लूइड के मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा बच्चों। क्लियर हुआ? So bacterial flagella different from eukaryotic flagella. और बैक्टीरियल फ्लैगेला में हमारे, जैसा कि हमने देखा था कि हमारे पास फिलामेंट हो जाते थे, हुक हो जाता था, बेसल बॉडी हो जाता, तो ऐसा कुछ, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर्स का मिश्रण रहता था, तब जाके हमारा बैक्टीरियल फ्लैगेला बनता था, ठीक है। सो वैसा स्ट्रक्चर यहाँ पर यूकैरियोटिक फ्लैगेला में नहीं होने वाला। क्या इतनी बात समझ में आई? ठीक है। अब हम क्या करते हैं बच्चों, ये वाला स्ट्रक्चर हमने देखा फ्लैगेला का, ठीक है, या फिर सीलिया का आप बोलो, कोई भी सीलिया का हमने ये वाला स्ट्रक्चर देख लिया, तो इन दोनों में से किसी भी एक स्ट्रक्चर को उठाओ और उठा के, जैसे मान लो ये है सीलिया या फिर फ्लैगेला, ठीक है, हमने क्या किया, यहाँ से कट कर दिया, कट कर दिया इसको। कट करने के बाद हमें जो ये दिखेगा वो कुछ ऐसा दिखेगा बच्चों, ये स्ट्रक्चर दिखेगी, ठीक है।
ये स्ट्रक्चर दिखेगी, ठीक है। सो अगला टॉपिक है हमारा structure of cilia and flagella. तो सबसे पहली बात जो होता है, सबसे पहला पॉइंट जो है इसका, सबसे पहला पॉइंट यही है कि it is covered with plasma membrane, ठीक है। देखो यहाँ पर सबसे पहले तुमको क्या दिखेगा बच्चों, सबसे पहले प्लाज्मा मेम्ब्रेन दिखेगा। प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ये क्या है बच्चों, कवर है। ये क्या है, ये तुम्हारी ब्लैक वाली डार्क, ये क्या है, this is plasma membrane, right. कोई दिक्कत? तो ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, कोई दिक्कत। अगला, अगला, अब देखो इनका कोर हो गया। कोर, कोर क्या होता है, ये वाला पार्ट जो है, ये पूरा, ये पूरा क्या है, ये कोर है, ठीक है भैया। ये जो पूरा इनसाइड पार्ट है, ये पूरा, ये क्या है, ये है कोर, ये पूरा, ये इसको हम लोग कोर बोलते हैं, ठीक है, ओके। चलो तो देखो कोर में क्या होता है, एक्सोनीम होता है। कोर किससे बना होता है, एक्सोनीम से, तो इसको हम एक्सोनीम बोलते हैं, ठीक है, पूरे को ये हमारा हो गया एक्सोनीम कहलाएगा। देखो यहाँ पर क्या होगा बच्चों, एक्सोनीम के अंदर, एक्सोनीम के अंदर, एक्सोनीम के अंदर तुम्हारे माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होंगे, माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। माइक्रोट्यूब्यूल्स एकदम लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में एकदम ट्रेवल कर रहे होंगे, ऐसे समझो लॉन्गिट्यूडनली प्रेजेंट होंगे माइक्रोट्यूब्यूल्स, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर स्ट्रक्चर बनाता हूं तो ये रहा, ठीक है। अब देखो ये माइक्रोट्यूब्यूल है, तो ये पूरा यहाँ से ऐसे ये माइक्रोट्यूब्यूल होगा, ठीक है, ये माइक्रोट्यूब्यूल, ये पूरा एकदम लॉन्गिट्यूडनली होगा, ठीक है। ये हमने तो क्रॉस सेक्शन लिया है ना बच्चों, ये क्रॉस सेक्शन लिया है, तो लॉन्गिट्यूडनली माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। It is, it will running parallel to long axis. Longitudinal का मतलब क्या है, it is running parallel to long axis. Clear हो गया, तो ये पॉइंट क्लियर हुआ। अब देखो कितने टाइप के माइक्रोट्यूब्यूल्स होंगे, तो यहाँ पर नाइन जो होंगे, नाइन माइक्रोट्यूब्यूल्स होंगे, वो रेडियली अरेंज रहेंगे, पेरिफेरल साइड पर होंगे। क्या होंगे, पेरिफेरल साइड पर नाइन माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होंगे, जो कि डबलेट के फॉर्म में रहेंगे, डबलेट के फॉर्म में रहेंगे। ये देखो यहां पर देखो बच्चों, ध्यान से देखते रहो हर चीज को, एकदम अच्छे से हर चीज क्लियर होगी, ठीक है, कुछ भी मैं छोड़ूंगा नहीं। देखो एक दो डबल हो गया, एक दो डबल हो गया, एक दो डबल हो गया। देखो A B A B A B A B A B, ठीक है। तो ये A B A B doublet के फॉर्म में यहाँ पर पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट हो, पेरिफेरी, पेरिफेरी पर प्रेजेंट है ना, साइड में प्रेजेंट होते हैं ना, साइड में, तो पेरिफेरी इसको बोलते हैं पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स, जो कि होंगे डबलेट्स। और बीच में तुम्हारा क्या प्रेजेंट होगा, बीच में प्रेजेंट होगा सिंगलेट, सिंगल माइक्रोट्यूब्यूल्स, ये है सिंगलेट, ठीक है, ये है सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स, ये सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स होगा, ठीक है। तो सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स तुम्हारे पास दो होंगे, एक और एक, ये हो गया वन, ठीक है, ये वाला है तुम्हारा बच्चों क्या, ये है वन, और ये है दूसरा, ठीक है। तो ये होंगे दूसरा। तो central microtubules is the singlet, singlet which is two, ठीक है। और ये जो सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स है ये सराउंडेड होगा किससे, एक सेंट्रल शीथ से, ये सराउंडेड होगा एक सेंट्रल शीथ से। इतनी बात क्लियर हुई। अब आ जाओ ध्यान से समझो बच्चों, ध्यान से समझो। तो हमको क्या दिख रहा है, हमको दिख रहा है कि यहाँ पर नाइन पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं। ये कितने हैं, ये है हमारे पास नाइन। सो और बीच में कितने हैं, टू। सो अरेंजमेंट कैसा हो जाएगा बच्चों, नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट हो जाएगा, जिसमें से ये नाइन जो है ये क्या है, डबलेट है, और ये जो टू है ये क्या है, ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा सिंगलेट। इतनी बात क्लियर हो गई। आगे देख लो, अब देखो, अब ध्यान से समझना बच्चों। सो यहाँ पर नाइन प्लस टू अरेंजमेंट हो जाता है। अब सवाल उठता है कि सर अभी अभी आपने बताया, अभी अभी आपने बताया कि इनका काम होता है, इनका काम होता है, इनका काम होता है मूव कराने का, है ना। बेसिकली ये मूवमेंट में बहुत ज्यादा यूज होते हैं, ठीक है। तो मूवमेंट के लिए इनके पास एनर्जी चाहिए होगी ना, ये एनर्जी कहाँ से आती होगी, ठीक है, ये एनर्जी कहाँ से इनको मिल रही है, ठीक है, कुछ ना कुछ तो इसके पास एनर्जी होनी चाहिए ना बच्चों, ठीक है, राइट। तो ए काम, ये इसका आंसर अपने को मिलेगा डबलेट के स्ट्रक्चर से। जरा हम ये डबलेट का जो स्ट्रक्चर है इसको देखेंगे बारीकी से, तब जाके इसका आंसर मिलेगा, ठीक है। सो टच करते हैं बच्चों इस, इसको। देखो ए, ए माइक्रोट्यूब्यूल है, ये बी माइक्रोट्यूब्यूल है, ये है डबलेट, ये पूरा अपना डबलेट का स्ट्रक्चर, ठीक है। इस डबलेट में तुम्हारे आर्म्स निकले हुए हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने दो ही आर्म बनाए हैं, फर्स्ट आर्म और सेकेंड आर्म। यहाँ पर तुम्हारे बहुत सारे आर्म निकले हुए हैं। देखो ये है तुम्हारे पास एक आर्म, ये दूसरा आर्म, ये तीसरा आर्म, ये चौथा आर्म, ये पांचवा आर्म। हर में देखो, हर में पांच पांच आर्म निकाले गए हैं। आर्म, आर्म मतलब बाहें, बाजू, ठीक है, ऐसा समझ लो। सो ये तुम्हारा क्या है, ये यहाँ से निकाला गया है आर्म, ठीक है, आर्म निकाला गया है, ठीक है। ये फर्स्ट आर्म है, ये सेकंड आर्म है, ठीक है, राइट। इस आर्म में बच्चों, ये आर्म जो होता है, इस आर्म के अंदर, इस आर्म के अंदर प्रोटीन प्रेजेंट होता है। कौन सा प्रोटीन प्रेजेंट होता है? डाइनिन। कौन सा प्रेजेंट होता है? डाइनिन, ठीक है। और डाइनिन जो होता है बच्चों, डाइनिन क्या काम करता है? डाइनिन जो होता है वो एकदम सिमिलर होता है मसल सेल्स के मायोसिन की तरह, सिमिलर होता है मसल सेल्स के मायोसिन की तरह। अब ये डाइनिन क्या करता है? करता है एटीपी का हाइड्रोलिसिस। अब एटीपी का हाइड्रोलिसिस सब लोग जानते हैं क्या हो जाएगा, एटीपी को हम मिलाएंगे वाटर से, और वाटर से जब मिलाएंगे तो उसके बाद हमारा क्या होगा बच्चों, क्या होगा, हमारा मिलेगा एडीपी प्लस फॉस्फेट हमारा रिलीज, और हमारे पास एनर्जी मिल जाएगी।
कोई दिक्कत? तो एनर्जी अब मिल गई और इसकी हमें काम थी, और जैसी एनर्जी मिल जाएगी तो यहाँ पर सीलियरी मूवमेंट यानी कि सेल का मूवमेंट सीलिया या फिर फ्लैगेला के थ्रू स्टार्ट हो जाएगा। सो ये है डबलेट का स्ट्रक्चर। सो ये है बी ट्यूब्यूल विदाउट आर्म। देखो यहाँ पर बी ट्यूब्यूल में कोई आर्म है? नहीं है। देखो कोई भी बी ट्यूब्यूल में तुम्हारा आर्म नहीं है, ए ट्यूब्यूल से ही आर्म्स निकले हुए हैं, ठीक है, राइट बच्चों। तो A tubule with two arms यहाँ पर मैंने लिखा है, बहुत सारे भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ओके राइट, अभी के लेवल पर तुम इतना ही जानो, है ना। ना नेक्स्ट चीज क्या है, देखो एक जो डबलेट है, दो डबलेट जो है, ठीक है, ये दो डबलेट जो है, एक डबलेट दूसरा डबलेट, ठीक है, ये तीसरा डबलेट, ये जो डबलेट है बच्चों, ठीक है, ये पूरा एक डबलेट है, ठीक है, ये दूसरा डबलेट, तो ये दोनों डबलेट जो है वो किस चीज के वजह से कनेक्ट है, किस चीज के वजह से कनेक्ट है, तो बेसिकली ये कनेक्ट है बच्चों, ये किस चीज के वजह से कनेक्ट है, ये कनेक्ट है तुम्हारा रेड, इसके वजह से, इसके वजह से, इसके वजह से। देखो, देख रहे हो, रुक जाओ मैं यहाँ पर मिटा देता हूं जरा कि ताकि अच्छे से एज्यूम हो पाए, ठीक है, हर पूरा स्ट्रक्चर क्लियर होना चाहिए बच्चों, कंसेप्ट तभी क्लियर होगा, ठीक है। देखो ध्यान से देखो, यहाँ पर देखो ऐसा वाला स्ट्रक्चर है, ये वाला, ठीक है, देखो ये वाला स्ट्रक्चर है, इसको क्या बोलेंगे, ये कहलाएगा हमारा inter doublet bridge, inter doublet bridge. अब बच्चों ध्यान से देखो, ये अगर बी है, ये ए है, तो ये क्या कहलाएगा, ये बी कहलाएगा, ये ए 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 कहलाएगा। तो ये बेसिकली ये क्या कर रहा है, ए को बी से जोड़ रहा है, तो इसको मैं ए बी लिंकर भी बोल सकता हूँ, ठीक है। और ये ए बी लिंकर जो है ये नेक्सिन प्रोटीन से बना होता है, ठीक है, नेक्सिन प्रोटीन से बना होता है, ठीक है, राइट बच्चों, कोई दिक्कत? अब आ जाओ ध्यान से समझना, ध्यान से समझना आगे की चीजें। तो ये हो गया हमारा बेसिक सा इतना सा अभी का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो दो जो डबलेट हैं वो किससे कनेक्टेड रहते हैं, बाय इंटर डबलेट ब्रिज, जिसको हम ए भी लिंक, ए बी लिंकर भी बोलते हैं। क्या बोल देते हैं, ए बी लिंकर। कोई दिक्कत? तो ये बना होता है नेक्सिन प्रोटीन से। समझ में आया बच्चों? अच्छा, कुछ बच्चे मेरे से बोल रहे थे कि sir notes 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 provide करो, नोट्स प्रोवाइड करो। बच्चों स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ठीक है, आ, बड़ा काम रहता है मुझे, है ना, आ, नहीं तो मेरे टेलीग्राम आईडी पर आप ज्वाइन हो जाओ, लेकिन नहीं बच्चों बहुत दिक्कत हो जाती है। आ, देखो बेसिकली नोट्स नोट्स नहीं प्रोवाइड कर पाऊंगा मैं, ठीक है, आप ये स्क्रीनशॉट ले लो हर चीज का, ठीक है, एकदम वो बहुत ही सही रहेगा, ठीक है। चलो तो आगे बढ़ जाते हैं। तो ये बात अपने को पता चल गई यहां तक। अब आगे आ जाओ, जो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स होते हैं वो कनेक्ट होते हैं ब्रिजेस से, ठीक है, और enclosed by a central sheath, हम देख ही चुके हैं स्ट्रक्चर में। देखो ये है हमारा ब्रिज, ठीक है, ये चीज क्या है अपनी, ये चीज है ब्रिज, ये है ब्रिज, ये है ब्रिज, और ये है सेंट्रल शीथ, ये क्या कहलाएगी? Central sheet. तो जो सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं दो, वो सेंट्रल शीट से सराउंडेड होते हैं, ठीक है, और ब्रिज से, ब्रिज से कनेक्टेड रहते हैं। ये दोनों ट्यूब्यूल आपस में ब्रिज से कनेक्टेड रहते हैं। कोई दिक्कत बच्चों, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक क्लियर हुआ? अब आ जाओ आगे। सो, अ, यहाँ पर देखो, अच्छा ये जो सेंट्रल शीथ है, ये जो सेंट्रल शीथ है, ये सेंट्रल शीथ नाइन माइक्रोट्यूब्यूल से भी, नाइन माइक्रोट्यूब्यूल्स यानी कि नाइन डबलेट से भी कनेक्टेड रहता है। वो किससे कनेक्टेड रहता है? वो रहता है बाय रेडियल स्पोक्स। ये रेडियल स्पोक्स है बच्चों, और ये रेडियल स्पोक्स भी आपकी प्रोटीन की ही बनी रहती है, ठीक है। रेडियल स्पोक्स भी आपकी प्रोटीन की ही बनी रहती है। तो these are called radial spokes. देखो ये है रेडियल स्पोक्स, तो ये रेडियल स्पोक्स से सेंट्रल शीथ भी कनेक्टेड रहता है, ठीक है, नाइन। ओके, कोई दिक्कत हुआ? अब आगे बढ़ जाते हैं। देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, that both the cilium and flagellum emerge from, emerge from centriole like structure called basal bodies और ब्लेफरोब्लास्ट। कि सर अब ये सेंट्रियोल क्या होता है? तो सेंट्रियोल हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा, ठीक है। तो उसी की तरह का स्ट्रक्चर होता है, उसी से ये अराइज होता है, इमर्ज होता है, ठीक है, राइट, ओके। और, अ, उसी से ये अराइज होता है, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये बात तो हमने कर ही लिया, number of cilia per cell very large and flagella per cell very few, इतनी बातें हम लोग कर चुके हैं। सो, बच्चों ये तो था हमारा नोट्स का, जो भी हमने अपना नोट्स बनाया उसके अकॉर्डिंग। अब जरा देख लेते हैं हम लोग कि एनसीईआरटी में ये क्या कंटेंट, इसके इस सिलिया और फ्लैगेला का कितना कंटेंट दिया हुआ है। कुछ हमने गलती तो नहीं कर दी, कुछ हमने छोड़ तो नहीं दिया, तो चेक कर लेते हैं। बिना एनसीईआरटी को पढ़े हुए हमारी पढ़ाई खत्म नहीं होगी, ठीक है। तो हर टॉपिक को हमें एनसीईआरटी से भी देखना है और अपने व्यू भी जानने हैं उसके, ठीक है, अपने नोट्स को भी पढ़ना है, राइट बच्चों। तो देखो एनसीईआरटी में सबसे पहले डायग्राम दिया हुआ है, डायग्राम में कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल। ये बच्चों ये क्या कहलाएगा, ध्यान से देखो, ये तुम्हारा ये चीज क्या कहलाएगा, ये चीज क्या कहलाएगा, ये चीज एक ही, एक ही लेबलिंग बस इसके अंदर मिसिंग है, ये वाली, ये वाली लेबलिंग, ये क्या कहलाएगी, inter doublet bridge, inter doublet bridge mention कर लेना, ठीक है, ब्रिज जिसको अपन A B, A B, A B linker भी बोलते हैं, ए बी लिंकर भी बोलते हैं, कोई दिक्कत हुआ, ठीक है। अच्छा ये जो आर्म है, ये जो आर्म है, ये आर्म, आर्म जो है, ये आर्म किससे बने हुए हैं, ये आर्म बने हुए हैं हमारे डाइनिन प्रोटीन से। किससे बने हुए हैं बच्चों, डाइनिन प्रोटीन से। ये जो लिंकर है ये किससे बना हुआ है, ये बना हुआ है नेक्सिन प्रोटीन से, नेक्सिन प्रोटीन से, ओके। अच्छा ये इसको क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, what is this, this is called bridge, this is called ब्रिज, ठीक है, ब्रिज, और ये सेंट्रल शीथ दिया ही हुआ है, अच्छा रेडियल स्पोक दिया हुआ है। चलो, और बाकी कुछ नहीं इसके अंदर लेबल करना, बाकी सारी लेबलिंग इसके अंदर है, कोई दिक्कत बच्चों? ओके ओके, यहाँ पर पेरिफेरल में लिख लो डबलेट्स लिखा हुआ है, सेंट्रल ट्यूब्यूल्स में तुम लिख लो सिंगलेट। चलो अब कुछ नहीं इसके अंदर करना। अब आ जाते हैं अपन थ्योरी कंटेंट पर कि एनसीईआरटी में थ्योरी कंटेंट क्या है, पढ़ते हैं, ठीक है। चलो साथ साथ में पढ़ते हैं बच्चों। देखो सीलिया, सीलिया क्या होगा? प्लूरल होगा सबसे पहला, और सिंगुलर इसका क्या होगा? सीलियम, सबसे पहला, यही कंसेप्ट है। फ्लैगुला क्या होगा? प्लूरल होगा, और सिंगुलर क्या होगा? फ्लैगुलम। मतलब अगर हम एक की बात कर रहे हैं तो वो हमारा सिंगुलर हो गया, यानी कि फ्लैगुलम और सीलियम, ये हमारा सिंगुलर है, एक की बात हम कर रहे हैं, एक सीलिया की बात कर रहे हैं और एक फ्लैगुलम, फ्लैगुला की बात कर रहे हैं। लेकिन अब बहुत सारे हैं तो हम क्या बोलेंगे? फ्लैगुला सीलिया, ठीक है। तो flagella and cilia are the plural word. तो अब तुम क्या करो, यहाँ पर ये जो सीलिया है और ये फ्लैगुला है, इसको हेडिंग में ही लिख लो तुम प्लूरल, ताकि रिवीजन के समय में कंफ्यूजन ना हो, तुम पढ़ते चले जाओगे, भूल जाओगे, ठीक है। ओके, सो ये होता है plural. Now they are hair like outgrowths, बात हमने पढ़ ली है, ऑफ द सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। Cilia are small structures which work like oars, work like oars, बिल्कुल कोई दिक्कत है, work like oars causing the movement of either the cell और द सराउंडिंग फ्लूइड। बहुत सही बच्चों, पढ़ लिया। Flagella are comparatively longer and responsible for cell movement, not the surrounding fluid. ये भी बात क्लियर है। The prokaryotic bacteria also possess flagella, but these are structurally different from that of eukaryotic flagella. ये भी बात हम जानते हैं, क्योंकि प्रोकैरियोटिक फ्लैगेला जो है हमारा, उसका स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है, उसके अंदर, अ, फिलामेंट, हुक और बेसल बॉडी प्रेजेंट होता है, लेकिन यहाँ पर हमारे माइक्रोट्यूब्यूल्स वगैरह प्रेजेंट है, ठीक है। अभी अभी अपन ने स्ट्रक्चर, तो स्ट्रक्चर बेसिकली एकदम डिफरेंट ही होता है, ठीक है, पढ़ भी लिया अपन ने, राइट, स्ट्रक्चर पूरा देख ही लिया। Now the electron microscopic stu-, microscopic study of a cilium or the flagellum shows that they are covered with plasma membrane, right बच्चों? Their core called the axoneme. Core को हम लोग क्या बोलते हैं? Axoneme, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Possesses a number of microtubules running parallel to the long axis, ठीक है, ओके, ये भी पढ़ लें। The axoneme use, axoneme usually has 9 doublets, okay, of radially arranged peripheral microtubules. कहां पर प्रेजेंट होता है? पेरिफेरल, पेरिफेरी पोजीशन पर। And a pair of centrally located microtubules जो कि सिंगलेट होते हैं, तो इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Nine plus two array, nine plus two arrangement, ठीक है, right. The central tubules are connected by bridges and is also enclosed by central sheath which is connected to one of the tubules of each peripheral doublets by a radial spoke. ये भी बात जानते हैं बिल्कुल। Thus there are 9 radial spokes. The peripheral doublets are Also interconnected by linkers, जिसको अपन ए बी लिंकर्स भी बोलते हैं। Both the cilium and flagellum emerge from the centriole like structure called a basal body. और सेंट्रियोल को अभी अपन ने अपने को पढ़ना है। ये है आपका सीलिया और फ्लैगेला के बारे में। कुछ भी ऐसा नहीं है जो हमने नहीं पढ़ा बच्चों, ठीक है। सो ये है तुम्हारा सीलिया और फ्लैगेला। तो अब से तुम एनसीईआरटी को रिवीजन के तौर पर इस टॉपिक को यूज करोगे, है ना। एनसीईआरटी का कंटेंट रिवीजन के लिए यूज किया करो, ठीक है। डिटेल में नोट्स को पढ़ा करो, ठीक है बच्चों, ठीक है। बायोलॉजी में तुम्हारा रिवीजन बहुत ही मस्ट होना चाहिए। रिवीजन अगर नहीं हो रहा है मतलब समझो कुछ नहीं हो रहा है बच्चों, कुछ नहीं हो रहा है, समझ रहे हो, ठीक है। इसलिए रिवीजन इज मस्ट, बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सबसे ज्यादा अगर कुछ काम जरूरी है तो वो है हमारा रिवीजन, राइट। क्या चीजें समझ में आई बच्चों? चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे सेंट्रोसोम और सेंट्रियोल्स, ठीक है, राइट। क्या पढ़ेंगे? सेंट्रोसोम्स और सेंट्रियोल्स। लिख देता हूं मैं, centrosome and centriole. I hope ये लेक्चर में आपको मजे आए होंगे, ठीक है बच्चों। कोर्सेस को, ये लेक्चर्स को, अ, अ, बच्चों तक पहुंचाओ, शेयर करो, लाइक करो, अपने वैल्यूएबल कमेंट्स दो, ताकि अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है मेरे पढ़ाने में तो वो दिक्कत दूर हो पाए, ठीक है। लव यू बच्चा पार्टी एकदम। चलो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Love you.